भारत में काम करने के लिए कच्रीना कैफ ने डिरेक्टर के सामने रखी थी ये शर्ट सल्मान खान और कच्रीना कैफ की फिल्म भारत ईद पर यानी 5 जून को रिलीज हुई फिल्म बॉक्स ओफिस पर खूब धमाल मचा रही है ये बात सभी जानते हैं कि फिल्म में कच्रीना के पहले प्रियंका चोपडा को कास्ट किया गया था लेकिन प्रियंका ने अपनी शूटिंग के कुछ दिन पहले फिल्म करने से मना कर दिया कच्रीना कैफ को आखरी वक्त पर फिल्म में कास्ट किया गया कचीना फिल्म करने के लिए मान तो गई लेकिन उन्होंने अलियबाद जफर के सामने शर्ट रखी एक इंटिव्यू में उन्होंने कहा मैंने अली से कहा था कि अगर किरदार मस्बूत होगा तब ही मैं फिल्म का हिस्सा बनूंगी कचीना आगे कहती है मैं गलत हो सकती हूँ लेकिन ये मेरे करियर का सबसे बहतर रोल है ऐसे कई उधारण है जहां सल्मान खान की फिल्मों में किसी और आक्टर को ज्यादा स्क्रीम टाइम नहीं मिलता लेकिन किस्मत से मुझे फिल्मे मजबूत केतार के साथ मिली बल्ड़त को लेकिन किसी झाल को जदे देऊती हूँ रहतर रहता है किसी महीं मुझे एक पठचछाइभों मैं में टूओक ग्टर आस पिल्ग है